गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, हम मीडिया प्रश्नोत्तर यानी जनसंचार माध्यम के कुछ क्वेश्चन कर चुके हैं तो चलिए डिस्कस करते हैं आगे के Question Answer. क्वेश्चन है, भारत का पहला समाचार वाचक कौन? देव ऋषि नारद। अब आपने देखा भी होगा कि महर्षि नारद किस तरह से तीनों लोकों में चक्कर लगाते थे और माना जाता था कि वो एक लोक की सूचना दूसरे लोक तक पहुंचाते थे। भारत में जनसंचार का इतिहास काल कौन सा माना जाता है? पौराणिक काल। प्राचीन काल में संदेश कैसे दिए जाते थे? शिलालेखों पर लिखकर, या आपने इतिहास में भी पढ़ा होगा। भारतीय संचार के लोक माध्यम, कठपुतली, लोकनाटक, भीमबेटका के गुफा चित्र। अब आप देखते हैं कठपुतलियों के माध्यम से, लोकनाटकों के माध्यम से, गुफा चित्रों के माध्यम से आ, समाज में जागरूकता पैदा करने के लिए, सूचनाओं को प्रसारित करने के लिए ये कार्यक्रम किए जाते थे। लोक नाटकों के प्रकार, कथावाचन, कहानियाँ सुनाकर, रागनी, फिर देखिए सांग, नौटंकी, तमाशा, यक्षगान आदि, ये हमारे लोक नाटकों के प्रकार हैं। जनसंचार के आधुनिक माध्यम, समाचार के माध्यम कौन-कौन से हैं? आधुनिक माध्यम है समाचार पत्र पत्रिकाएं, पुस्तकें, मुद्रित माध्यम कह सकते हैं इन्हें। मुद्रित माध्यम क्या होता है? छपा हुआ। Radio, TV, cinema, Doordarshan, internet. जनसंचार में प्रिंट मीडिया यानी मुद्रित माध्यम का क्या महत्व है? मुद्रित माध्यम स्थायी है, सबसे मजबूत कड़ी है, वाणी को शब्दों के रूप में रिकॉर्ड करता है, इसे जब चाहे पढ़ सकते हैं। अब आप समाचार पत्र के बारे में कि हमें समय का बंधन नहीं है, जब मन करे हम समाचार पत्र पढ़ सकते हैं, इसे सुरक्षित रख सकते हैं, इसीलिए इसको स्थायी माध्यम माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्रकारिता के पहलुओं के बारे में बताइए। समाचारों को संकलित करना, सबसे पहले समाचार इकट्ठे किए जाते हैं, उन्हें संपादित कर छपने लायक बनाना, फिर उनमें काट छांट की जाती है, उसको छपने लायक बनाया जाता है। नेक्स्ट है पत्र पत्रिका के रूप में छापकर पाठकों तक पहुंचाना। तो देखिए, हम देखते हैं पत्रकार पहले समाचारों को इकट्ठा करेंगे, फिर उसमें काट छांट की जाती है, संवाददाता और जो है संपादक उसे छपने लायक बनाता है और फिर छपकर जन जन तक, पाठकों तक समाचार पत्र पहुंचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला अखबार कौन सा था? बंगाल गजट। हिंदी का पहला साप्ताहिक पत्र। साप्ताहिक पत्र क्या होता है? जो सप्ताह में एक बार प्रकाशित हो। उदंत मार्तंड, जो 1876 1880 के बीच प्रकाशित हुआ, पंडित जुगल किशोर शुक्ल द्वारा संपादित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी भाषा के प्रारंभिक दौर के विद्वान भारतेंदु हरिश्चंद्र, महात्मा गांधी, तिलक। अब तिलक किनका नाम है? बाल गंगाधर तिलक। मदन मोहन मालवीय, माखनलाल चतुर्वेदी, गणेश शंकर विद्यार्थी आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के समय की प्रमुख पत्र पत्रिकाएं। उस समय कौन कौन सी पत्रिकाएं थी? पत्र, समाचार पत्र भी केसरी, हिंदुस्तान, सरस्वती, हंस, कर्मवीर, विशाल भारत आदि। भारत की आज़ादी से पत्रकारिता का लक्ष्य क्या था? उस समय की पत्र पत्रकारिता का लक्ष्य था स्वाधीनता, देश की आज़ादी की प्राप्ति। आज़ादी के बाद पत्रकारिता के चरित्र में परिवर्तन, अर्थात आज हम पत्रकारिता में क्या परिवर्तन देखते हैं? एक विशुद्ध व्यवसाय का रूप, अर्थात आज पत्र पत्रकारिता एक व्यापार बन गया है, उसका चरित्र जो पहले था वैसा नहीं रहा। आज़ादी के बाद के पत्रकार कौन-कौन से हैं? आगे रघुवीर सहाय, धर्मवीर भारती, सुरेंद्र प्रताप सिंह आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी के अखबारों के नाम। दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, पंजाब केसरी, अमर उजाला, जनसत्ता आदि। आप किसी भी हिंदी के समाचार पत्र का नाम लिख सकते हैं। बच्चों, आज का होमवर्क है, जितने Question Answer हम कर चुके हैं उनका आप अभ्यास करेंगे और आगे के क्वेश्चन अगली वीडियो में। Thank you.